धन्यवाद मान्य मंतरी स्री, स्अरी सभापती जी, मान्य मंतरी स्री, हमारे ट्राइबल, मान्य मंतरी स्री अर्जुन मुंडा जी, जम्मु कश्मीर, अनुशूचित जनजातियां, संसोदन विधेक, 2024 लेकर आये हैं, उस बिलपे में अपना विचार रखने के लिए खड़ी हुई हूँ मान्या सभासवत पती जी जम्मू कश्मेर में रहने वाले पहाड़ी विस्तार में रहने वाले चार समुदाई पाड़ी, कौली, गद्दा भ्रामिन और प्रहरी इथेनिक ग्रूप इन चार समुदाईों का जम्मू कश्मेर में रहने वाले जो मुल निवासी बार समुदाई है उस समुदाई में सम्मिलित करने का ये बिल में प्रावधान रखा गया है मान्या सभापती जी मैं इस बिल के बारे में बोलने से पहले मैं बारी पीड़ा से ये जम्मू कश्मीर की बात रखना चाहती हूँ मान्या सभापती जी देश आजाद जहरूर उन्निस सो सुन्तालिस में हुआ लेकिन सही माइने में जम्मू कश्मीर में रहने वाले हमारे ट्राइब भाई बेहन आजाद हुए थे डॉक्टर बाबा साहिब ने जो बंदारण किया था सम्मीदान बनाया था सही माइने में वो सम्भाधन के लाबार्थी बने थे मगर आज में इस सदन में गर्वज से कहूंगी दोहजार उन्निस जम्मू काश्मीर में रहने वाले हमारे ट्राइबल भाई बहन के लिए एक सुर्वदे हुआ देश का प्रधान मंद्री माध्य मोदी जी और हमारा यसस्वी गुरु मंद्री अमीद भाई शाह जी ने इस सदान से जम्मू काश्मीर के लिए ये 373 कलम हटा कर सबापती जी, वहांवन अमदूला मुक्त की है जो राज था वो गरीबों के लिए, ट्राइब के लिए, बिछ्डे समाज के लिए एक अभिशाप था वो उनका अन्त आ गया और हमारे मोदी जी अपने पुरुसार्थ के लिए पुरुसार्थ से इन गरीबों के लिए इन बिच्डे समाज के लिए अपने बल पर काम करने लगे मानिया सभापती जी में लेकिन आपके माध्यम से एक कॉंग्रेस वालों को मैं पुछना चाहती हूँ कि इतने बर्सोजे हमारे समाज के लिए हमारे ट्राइब समाज को सित्तेर सित्तेर वर्स तक उनको अपने लाभों से उनको आराक्षन के लिए से क्यों वन्चित रखा उनके अमारे इस विस्तार में रहने वाले इवक्तियों को पाट साला में बेजने के बिना आपने गेर प्रवुतियों में दकलना का काम क्यों किया आपने आतंगबद प्रवुति में दकलना का काम क्यों किया उनकी जिंगी आपने नरकार कारागार क्यों बना दिया मानिया सभापती जी आज हमारे मोदी जी का नेतरूत्व में जम्मू कश्मीर में बदलाव आ रहा है आमूल परिवर्तन हम देख रहे हैं एक समय का जम्मू कश्मीर एक स्वर्ग था आज जम्मू कश्मीर फिर से स्वर्ग बनकर उबर रहा है हजारों संख्या में आज यात्री वहां आ रहे हैं और हमारे ट्राइबल समुधाई के लिए हमारे मोदी जी ने वहां एकलवे रेसिडन्सी स्कूल, कॉलेज, आईटी आई और टूरिजम क्षित्रे आमूल परिवर्तन, हॉमस्टेड और हमारे ट्राइबल विवकिव्द्यो आज गाइड बनके आत्मनिर्बर बन रहे हैं, उतना ही नहीं जम्मु का स्मिर समग्र पहाड़ी लाका है, बहुँ जन उसोधी भी मिल रही हैं, वन उसोधी भी मिल रही हैं, और वन केंद्र का माध्यम से वो सारी बिक्री करके भी अपना जीवन में बल्ला बरा रहे हैं, मने सभापती जी हमारे कितने लोग हमारा कॉंग्रेस सदेश या निरश डांगी जी अब बात कर रहे थे कि इस सरकार ने सोची समाज के लिए क्या क्या, एस्टी के लिए क्या क्या, वो हमारे पडुसी राज राजस्तान से आता है, मैं गुजरात के उनके पहड़ बगल मे रहे लवाली, मैं भी एक ट्राइब हूँ, मुझे मालूम है वक बरसों तक कॉंग्रेस ने ट्राइब के लिए क्या किया, और ट्राइब के लिए तो कॉंग्रेस ने डिपार्डमेंट भी नहीं अलग किया था, तो वो विकास की बात क्यों करें, हमारा देश का परदान मंतरी गुजरात के मुख्य मंतरी रहते हुए, हमारे गुजरात में जो हमबाजी से उमर गाव तक एक करोड से ज़्यादा, ट्राइब की आबादी है, उनके सर्वान की विकास के लिए वन बंदू कल्यान उजना, पंदर करोड से सुरुकी थी, आज वो सिल सिला, एक करोड से ज मोदी जी जारे काम कर रहे हैं, तारे कौने कौने के ट्राइब के लिए, चाहे वो मेदान में रहो, चाहे पाड में रहो, दुर्गमेरिया में रहो, जंगल में रहो, उनके सर्वान की विकास के लिए वो काम कर रहे हैं, मानिया सभापती जी, मैं एक घंडरा मोदी जी कित सदन में रखना चाहती हूँ मोदी जी कितना समर्पी थे कितना लगाव राखते हैं उनके वन बंदू के लिए जो बिछडा समाज था आदेम जूत समगरत देश पर में उन्होंने जाँच किया और वो समुदाई अढ़ार स्टेट और एक केंद्रसासित राज्य में उनकी आबादी एक करोड़ नव लाख वीस हजार सत्तावन उनका समुदाई 93 उन सब का सुचीत बना के खुद मन्य प्रधान मंत्री जी ने जारकर कुटली गाम से उन सब के साथ समबाद किया उतना ही नहीं 24,000 करोड PM जन्मन युजना के ताथ तीन साल का प्लान बनाके वो बिछडे समाज को पन अन्य समाज के हरोड में जो काम किया है वो एक हमारे लिए एक आदर्स बनके काम कर रहा है तो मैं हमारे मीत्रों के कहती हूँ आप वाद विवद टिका टिपन करने के सिवा मोदी जी के जो बिछडे समाज के लिए कर रहे है तो आओ हम सब मिलकर इन समाजों को समन्मान करे और मोदी जी जो कर रहे है उनको आवकार करके मेरी वाद यहां समापत करती हूँ धन्यवाद